यूट्यूब के लेटेस्ट वीडियोज, ब्रेकआउट स्टॉक्स और जो कुछ भी मैं यहाँ शेयर नहीं कर पा रहा हूँ, साथ साथ stockmarket के लेटेस्ट न्यूज के लिए टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। साथ ही साथ आप टेलीग्राम पे स्टॉक बाजार ओरिजिनल सर्च करें और इस तरह का कुछ आइकन दिखेगा, उसे ज्वाइन कर लें। इस वीडियो में हम बात करेंगे एक बेहतरीन शेयर के बारे में जो कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट पर्पज से होगा और कंप्लीट बिजनेस को देखेंगे और लेवल्स भी देखेंगे। दोस्तों देखिए, अभी stockmarket काफी रैली कर चुका है, तो स्टॉक में टेम्पोररी बेसिस शॉर्ट टर्म के लिए गिरावट होगा, तो उसी गिरावट में आपको बाय करना है। लॉन्ग टर्म में इस शेयर को ऊपर ही जाना है। अगर अभी आप बाय करते हैं तो ये जो स्टॉक है स्मॉल कैप है जो मैं इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ, लेकिन देखिए ये स्टॉक फंडामेंटली इतना स्ट्रॉन्ग है कि ये एक लार्ज कैप कंपनी के जैसा ही है, क्योंकि ये सेक्टर ही छोटा है। देखिए लार्ज कैप स्टॉक कब होते हैं, जब सेक्टर काफी बड़ा हो, लेकिन इस कंपनी का अभी सेक्टर ही काफी छोटा है तो इसलिए ये स्मॉल कैप है, लेकिन आने वाले समय में ये स्टॉक लार्ज कैप बन सकता है। तो इतना पोटेंशियल स्टॉक में, तो स्टॉक टेम्पोररी बेसिस गिरावट हो सकती है क्योंकि मार्केट में गिरावट होगा तो जो स्मॉल कैप स्टॉक होते हैं उसमें काफी ज्यादा गिरावट होती है। मार्केट अगर टेन परसेंट गिरता है तो स्मॉल कैप आपको ट्वेंटी परसेंट थर्टी परसेंट तक भी गिर सकता है फंडामेंटली स्ट्रांग होने के बावजूद, क्योंकि जब मार्केट ही करेक्ट हो रहा है तो स्टॉक में भी करेक्शन होगा क्योंकि वहां सेलिंग प्रेशर ज्यादा आ जाता है। तो ये बातें याद रखना है कि लॉन्ग टर्म में मार्केट को ऊपर ही जाना है। लॉन्ग टर्म में जो कंपनियां बिजनेस में ग्रो करती है उसे ऊपर ही जाना है, उस स्टॉक को ग्रो ही होना है। तो हमेशा लॉन्ग टर्म पर्पस के लिए ये रिकमेंडेशन आपको लेना है। तो सबसे पहले देखिए इसके हम रिजल्ट ग्रोथ की बात करते हैं। जो रिजल्ट है कंपनी का, जो रेवेन्यू है, सेल्स है, नेट प्रॉफिट है, क्योंकि यही तो हमें दिखाता है। फिर हम बिजनेस को देखें क्योंकि बिजनेस के अनुसार ही रेवेन्यू जनरेट होता है। तो यहाँ पर देखिए टोटल रेवेन्यू जो है दो हज़ार इक्कीस में वो है एक हज़ार चार सौ बयासी करोड़ का, तो चौदह सौ बिरासी करोड़ का नेट यहाँ पर रेवेन्यू जनरेट किया है कंपनी ने, जबकि दो हज़ार बारह में यही रेवेन्यू था मात्र सात सौ चौंतीस करोड़। तो यहाँ से दो गुना हुआ है रेवेन्यू, मतलब कंपनी का जो रेवेन्यू है स्लोली बट स्लोली धीरे धीरे इंक्रीज कर रहा है। और दो हज़ार बीस में ये रेवेन्यू मैक्सिमम था, तो वहां से थोड़ा सा गिरावट है क्योंकि पेंडेमिक के कारण हर कंपनी का बिजनेस थोड़ा बहुत प्रभावित हुआ है। अब यहाँ देखिए नेट एनुअल प्रॉफिट की बात करें तो दो हज़ार इक्कीस में एक सौ तैंतालीस दशमलव नौ करोड़ है, और जबकि यही दो हज़ार बारह में था मात्र नौ पॉइंट छह करोड़। तो यहाँ पर नेट प्रॉफिट में तो काफी बड़ा जंप है, तो नेट प्रॉफिट काफी ज्यादा जंप हुआ है। उसका कारण क्या है, नेट प्रॉफिट मार्जिन, जो प्रॉफिट का मार्जिन है कंपनी को वो लगभग नौ पॉइंट आठ नौ परसेंट हो चुका है, जबकि दो हज़ार बारह में नेट प्रॉफिट मार्जिन जो था वो एक पॉइंट छह दो था। तो देखिए प्रॉफिट मार्जिन जैसे जैसे बढ़ा कंपनी का प्रॉफिट बढ़ा, साथ साथ रेवेन्यू बढ़ा, उससे भी प्रॉफिट बढ़ा, तो कंपनी का प्रॉफिट लगातार इंक्रीज हो रहा है क्योंकि कंपनी का बिजनेस ही उतना सॉलिड है जो कि आने वाले समय में लगातार रेवेन्यू और प्रॉफिट को इंक्रीज करेगा। अब बात करते हैं बैलेंस शीट का। देखिए बैलेंस शीट काफी इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स होता है। अब यहाँ पर देखिए बैलेंस शीट में तो इक्विटी शेयर कैपिटल जो है कंपनी के पास वो चौदह पॉइंट दो करोड़ का है। और वहीं बात करें रिजर्व और सरप्लस का, तो कंपनी के पास रिजर्व और सरप्लस दो हज़ार इक्कीस में है चार सौ इक्यानवे करोड़ का, और ये लगातार बढ़ा है क्योंकि दो हज़ार बारह में मात्र था एक सौ तेईस करोड़ का, तो वहां से बढ़ कर के हो गया चार सौ इक्यानवे करोड़ का। तो काफ़ी ज़्यादा रिजर्व और सरप्लस जो है कंपनी के पास इंक्रीज हुआ है। अब वहीं बात करते हैं जो टोटल लॉन्ग टर्म डेट है कंपनी के ऊपर, तो वो है अठारह पॉइंट आठ करोड़ का। तो डेट काफ़ी कम है और ये डेट काफ़ी इंप्रूव हुआ है हाल के सालों में। देखिए उनतीस था, तैंतीस था उन्नीस में और छब्बीस था दो हज़ार बीस में, और तो दो हज़ार इक्कीस में काफ़ी डेट कम हुआ है अठारह पॉइंट आठ करोड़। वहीं total debt to equity ratio की बात करें जीरो पॉइंट थ्री है, मतलब डेट टू इक्विटी तो निग्लिजिबल है, लगभग वर्चुअली कंपनी डेट फ्री है, काफ़ी कम डेट है इक्विटी के कंपैरिजन में, तो डेट कंपनी के ऊपर काफ़ी कम है, तो कंपनी काफ़ी बेहतरीन कर रही है। अब उसके बाद जो डिफरेंट फाइनेंशियल रेशियोज है उसको देखते हैं। तो जो रिटर्न ऑन इक्विटी है, रिटर्न ऑन इक्विटी पच्चीस परसेंट का है। तो देखिए पच्चीस परसेंट, और ये दो हज़ार बारह में मात्र सेवन परसेंट था। तो return on equity consistent basis पर इंक्रीज हुआ है लॉन्ग टर्म में। देखिए शॉर्ट टर्म में देखें तो डिक्रीज भी हुआ है, दो हज़ार चौदह में मात्र तीन परसेंट था, लेकिन लॉन्ग टर्म में हमेशा इंक्रीज हुआ है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करें चौंतीस पॉइंट सात परसेंट। दोस्तों इतना बेहतरीन, इतनी सॉलिड कंपनी काफी कम मिलती है। दो हज़ार उन्नीस के कंपेरिजन में दो हज़ार बीस में थोड़ा सा कम हुआ था, दो हज़ार इक्कीस का भी उपलब्ध नहीं है डाटा। और यहाँ पर देखिए दो हज़ार बारह में मात्र अठारह परसेंट का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड था, जो कि बढ़ के डबल हो चुका है लगभग। तो इतनी सॉलिड कंपनी है, हर पैरामीटर्स देखिए, फंडामेंटल जितने भी पैरामीटर देख रहे हैं सब पे ये कंपनी काफ़ी सॉलिड है। अब फ्री कैश फ्लो जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स में से एक है, तो ऑपरेटिंग एक्टिविटी से फ्री कैश फ्लो की बात करें दो हज़ार बीस में पॉजिटिव, उन्नीस में पॉजिटिव, अठारह में, सत्रह में, हमेशा मतलब ऑपरेटिंग एक्टिविटी से कंपनी कैश फ्लो जनरेट किया है। और वहीं नेट कैश फ्लो की बात करें तो ये भी लगभग पॉजिटिव रहा है, कभी कभी निगेटिव हुआ है, लेकिन निगेटिव जब हुआ तो काफ़ी कम था, लेकिन पॉजिटिव जब कैश फ्लो हुआ तो काफ़ी अच्छा जनरेट किया है यहाँ से नेट कैश फ्लो कंपनी ने। तो कंपनी कैश फ्लो भी जनरेट कर रही है। तो जो ऑपरेटिंग एक्टिविटी होता है उससे काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है कैश फ्लो को देखना, और नेट कैश फ्लो वो तो हमेशा अच्छा से कंपनी जनरेट कर रखा है। अब हम अगर इसमें प्रमोटर्स के होल्डिंग की बात करें, क्योंकि प्रमोटर्स का होल्डिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें होता है, तो यहाँ पर देखिए इसमें पब्लिक का होल्डिंग जो है सैंतालीस परसेंट है, तो ये पहला कंपनी है जिसमें पब्लिक का होल्डिंग काफ़ी ज़्यादा है। अब वही बात करें प्रमोटर्स होल्डिंग का सत्ताईस परसेंट मात्र है, वही अदर्स की होल्डिंग की बात करें अठारह परसेंट है, म्यूचुअल फंड की होल्डिंग की बात करें फाइव परसेंट है, एफ I का होल्डिंग काफ़ी कम है वन पॉइंट फोर नाइन। तो इसमें पब्लिक का होल्डिंग जो है काफ़ी ज़्यादा देखने मिल रहा है और प्रमोटर्स का होल्डिंग काफ़ी कम है। तो अगर आप चालीस परसेंट से कम वाले प्रमोटर्स होल्डिंग में नहीं जाना चाहते तो आप इस स्टॉक को अवॉइड भी कर सकते हैं, लेकिन हमारे लिए स्टॉक काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैं जब भी गिरावट मिलेगा लॉन्ग टर्म के लिए निश्चित रूप से इसमें इन्वेस्ट करूंगा। और प्रमोटर्स का होल्डिंग देखिए दो हज़ार उन्नीस में यहाँ पर चौवालीस था, यहाँ से डिक्रीज हुआ है प्रमोटर्स का होल्डिंग काफ़ी ज़्यादा। तो बाद में हम प्रमोटर्स होल्डिंग में डिटेल में जाकर के देखेंगे कि कहाँ से कहाँ शिफ्ट हुआ है प्रमोटर्स का होल्डिंग, किसने बाय किया प्रमोटर्स का स्टेक। यहाँ पर अगर हम बात करें म्यूचुअल फंड होल्डिंग का, म्यूचुअल फंड की होल्डिंग लगातार इंक्रीज हो रहा है, तो जून में फाइव परसेंट हो चुका है दो हज़ार इक्कीस में।
और यहाँ पर बात करें जो एफ I का होल्डिंग है ये भी बढ़ा है जून क्वार्टर में, तो लगातार एफ I और म्यूचुअल फंड अपना होल्डिंग बढ़ा रहा है। और जैसे गिरावट आता है तो हम भी इसमें इन्वेस्ट करेंगे। मेरा इन्वेस्टमेंट अभी इसमें नहीं है क्योंकि स्टॉक को मैंने अभी ही काफ़ी एनालाइज करने के बाद इसको खोजा है और आगे आने वाले समय में मैं भी इसमें इन्वेस्ट करने वाला हूँ। अब बात करते हैं दोस्तों इसके पीयर कंपेरिजन का। देखिए ये स्टॉक जो है हमारा वो है आयन एक्सचेंज, और यहाँ पर जो भी स्टॉक मैं डिस्कस करूंगा यहाँ पर पीयर्स कंपेरिजन में आए हैं, तो यहाँ ऊपर में लिखा हुआ आपको मिल जाएगा। जो पीएस कंपैरिजन है इसमें इसका three thousand seven hundred fifty one crore market cap है, मतलब फोर थाउजेंड करोड़ से भी कम है, मतलब एक स्मॉल कैप कंपनी है जैसा कि मैंने वीडियो के शुरू में ही बोल दिया था। और इसमें कई सारे इस कमिंस इंडिया हो गया आपका, जी एम एम पार्लर हो गया, तो ये जो मिसलेनियस सेक्टर से है, मतलब कई सारे कंपनी के बिजनेस हैं। और इसमें मार्केट कैप देख लीजिए काफ़ी छोटी मतलब एक कंपनी है, इसके कंपैरिजन में और सारी जो कंपनियां Cummins India twenty three thousand crore का मार्केट कैप है, तो ये काफ़ी छोटी कंपनी है, मतलब काफ़ी छोटे मार्केट कैप की कंपनी है। जो अलग अलग पैरामीटर्स है वो आपने देख लिया। डिविडेंड यील्ड की बात करें zero point two three percent का मात्र डिविडेंड यील्ड है और कंपनी का जो करंट प्राइस है two thousand five hundred fifty eight rupees है। इस तरह से आयन एक्सचेंज काफी बेहतरीन स्टॉक है, लेकिन अभी बहुत ही हाई प्राइस पे ये ट्रेड कर रहा है, तो अभी आपको थोड़ा अवॉइड करना चाहिए कि देखिए फिफ्टी टू वीक लो मात्र सिक्स हंड्रेड है और जबकि अभी हाई कितना है टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड और ये हाई लगा चुका है कितना का two thousand nine hundred forty seven rupees का। तो यहाँ से लगभग देखिए फाइव टाइम्स पे था, अभी फोर टाइम्स से भी ऊपर ट्रेड कर रहा है अपने लो से, तो इसके आसपास आएगा तो अब चार्ट पे हम बात करेंगे। अब बात कर लेते हैं इसके बिजनेस का। आयन एक्सचेंज बिजनेस क्या करती है, तो वाटर और water recycle, water conservation, water preservation, इससे रिलेटेड काम करती है। वाटर प्यूरिफिकेशन मतलब वाटर से रिलेटेड, तो वाटर हमारा क्या है फ्यूचर का, फ्यूचर में आने वाले समय में क्या ये बिजनेस बंद होने वाला? बिल्कुल नहीं, क्योंकि हम जैसे जैसे और ज़्यादा वाटर की हमें ज़रूरत पड़ती है उसको प्यूरिफाई करने का, तो रिफ्रेशिंग दी प्लेनेट जो इंडस्ट्रियल सॉल्यूशन है उसको भी करती है कंपनी। और उसके बाद इंडस्ट्रियल सॉल्यूशन सीमेंट देखिए, chemical, electronics, paper plus, pharma, power, मतलब सब में ये जितने भी इसमें इंडस्ट्री में ज़रूरत पड़ती है वाटर का, यहाँ पर मैनेजमेंट का, तो सारा काम करती है ये कंपनी। उसके बाद जो इंस्टीट्यूशनल वाटर मैनेजमेंट की ज़रूरत पड़ती है उसे भी करती है कंपनी। तो जैसे हॉस्पिटल हो गया, लेबोरेटरी हो गया, रेलवे हो गया, डिफेंस हो गया, तो इस सब में जो वाटर, ड्रिंकिंग वाटर का ज़रूरत पड़ती है किचन में, कैंटीन में, उसका मेंटेनेंस का काम करती है ये कंपनी। मतलब देखिए बिजनेस कितना सॉलिड है। उसके बाद जो हमारा समुदाय है, जो समाज है, उसमें जो ज़रूरत पड़ता है वाटर के रिसाइकल करने का, ड्रिंकिंग वाटर का, उसका भी ये काम करती है कंपनी। उसके बाद जो रियलिटी सेक्टर है उसमें भी करती है। साथ साथ तो बहुत सारे प्रोडक्ट और सर्विस भी कंपनी प्रोवाइड करती है। तो अब प्रोडक्ट और सर्विस में भी आप यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी जो है twenty four into seven ट्वेंटी फोर इंटू सेवन मतलब हमेशा सर्विस अपना प्रोवाइड करती है। इसमें बहुत सारी चीज़ें जैसे raw water treatment, process water treatment, post treatment, तो बहुत सारे मतलब वाटर से रिलेटेड जितने भी सॉल्यूशंस हैं इंडस्ट्री में, इंस्टीट्यूशन में, सोसाइटी में, वो प्रोवाइड करती है ये कंपनी। तो निश्चित रूप से फ्यूचर में भी जरूरत पड़ेगा। मतलब एकाएक कंपनी का बिजनेस कभी भी मतलब ऐसा नहीं कि बेकार होने वाला है चाहे बंद होने वाला है, कंपनी का बिजनेस निश्चित रूप से रेगुलर रूप से चलने वाली है। तो निश्चित रूप से लॉन्ग टर्म में अच्छा खासा ये कंपनी रिटर्न जनरेट करके दे सकती है। अब बात करते हैं इसके टेक्निकल चार्ट का। तो देखिए चार्ट पे ये स्टॉक काफ़ी सॉलिड है। देखिए चार्ट पे यहाँ तो जब बात करें पिछले बीस साल का, तो पहले इसका थर्टी रुपीज़ के आसपास स्टॉक का प्राइस था, वहां से मूव करता है तो ये two hundred sixty seven rupees का हाई बनाती है और फिर से टू हंड्रेड सिक्सटी सेवन से गिर करके ये स्टॉक आ जाता है मात्र सेवेंटी रुपीज़ एट्टी रुपीज़ के बीच। फिर सेवेंटी एट्टी रुपीज़ से स्टॉक जब ऊपर मूव करता है तो ये six hundred thirty two rupees का हाई बनाती है और फिर वहाँ सिक्स थर्टी टू से गिर करके ये six hundred sixty five rupees तक आता है। मतलब हमेशा फिफ्टी परसेंट का गिरावट यहाँ अभी भी हो रहा है। पहले तो काफ़ी ज़्यादा गिरावट हुआ स्टॉक में, सिक्सटी परसेंट सेवेंटी परसेंट तक का गिरावट देखने मिला। तो देखिए ये होता है स्मॉल कैप स्टॉक। फिर यहाँ से three hundred sixty five rupees से ये मूव करता है, हंड्रेड एट्टी रुपीज़ का लगभग हाई बनाता है इसके आसपास का। फिर गिरावट होती है पेंडेमिक के कारण और फाइव हंड्रेड के आसपास ये स्टॉक आता है और यहाँ से थ्री थाउजेंड के आसपास का हाई लगा चुका है। तो कुछ इस तरह का जर्नी है। हंड्रेड टाइम्स का मल्टी बैगर रिटर्न दिया है जिन्होंने भी बीस साल पहले इन्वेस्ट किया था। तो काफ़ी बेहतरीन स्टॉक है। ऐसे ही मल्टी बैगर स्टॉक्स आपको ढूंढने होते हैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट पर्पज से। अब देखिए ये स्टॉक काफ़ी हाई प्राइस पे जा चुका है, तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पर वेट एंड वॉच करना है। अभी स्टॉक में इन्वेस्ट नहीं करना है क्योंकि ये स्टॉक एक स्मॉल कैप स्टॉक है। मार्केट में जैसे कभी भी गिरावट होता है, ये थोड़ा बहुत भी प्रॉफिट और रेवेन्यू में डिक्रीज हुआ, साथ साथ मार्केट में गिरावट हुआ तो ये स्टॉक अच्छा खासा यहाँ पर गिरावट दिखाएगा, तो फिर आप यहाँ पर बाइंग कर सकते हैं इसमें लॉन्ग टर्म के लिए। लेकिन जो स्मॉल कैप स्टॉक होता है इसमें उतना इन्वेस्ट नहीं करना रहता है। अपना इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो जो डाइवर्सिफाई करते हैं तो कुछ स्मॉल कैप में आपको इन्वेस्ट करना है। ज़्यादातर आपको जो सेक्टर लीडर स्टॉक है उसी के साथ रहना चाहिए। देखिए सेक्टर लीडर ये भी है अपने सेक्टर में, लेकिन ये सेक्टर ही काफ़ी छोटा है, तो जब तक कंपनी वेल एस्टेब्लिश ग्रो नहीं हो जाती है तब तक आपको थोड़ा सा कम एक्सपोजर रखना है इन स्टॉक्स में, क्योंकि ये स्मॉल कैप स्टॉक है। तो उम्मीद करते हैं वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पहली बार है सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी तरह के एजुकेशनल और इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए।